नमस्कार दोस्तों, आइए सुनते हैं लेखक गोविंद उपाध्याय जी द्वारा लिखी हुई कहानी, देह और आत्मा। जब मैंने उसे पहली बार देखा तो देखता ही रह गया। बिल्कुल दूधिया रंग, आकर्षक कद काठी, पान की आकृति वाला चेहरा, ठुड्डी पर एक छोटा सा मस्सा, बोलती आँखें और थिरकते होंठ। शायना क्या वाकई खूबसूरत थी या सिर्फ़ मेरी आँखों का भ्रम था? केबिन में बैठी वह कंप्यूटर पर किसी प्रोडक्ट का ग्राफिक डिज़ाइन तैयार कर रही थी। आहुत की पीठ उसकी तरफ़ थी और आहुत की मेज के सामने मैं बैठा था। आहुत ने उसे आवाज़ दी, मिसेस शाइना? शाइना जैसे चौंकते से जागी। जस्ट अ मिनट, सर। वो अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर एक संतुष्टिपूर्ण नज़र डाल गहरी सांस लेते हुए अपनी कुर्सी से उठी। आहुत के बगल से होती हुई मेज के सामने मेरे बगल की सीट पर बैठ गई। पिछले कई वर्षों से शाइना को मैं देख रहा था, किंतु कभी मुझे इसकी आवश्यकता नहीं हुई कि मैं उससे बात करूँ। वह आहुत से काफ़ी जूनियर थी, साथ ही बला की खूबसूरत और मेहनती भी। शाइना की काबिलियत की यदा कदा प्रशंसा आहुत से सुनने को मिलती रहती थी। मिसेस शाइना, ये मेरे मित्र अमन हैं, शायद आप इन्हें जानती हैं। इनकी फैक्ट्री इलेक्ट्रिकल कंट्रोल पैनल बनाती है। इन्हें अपनी कंपनी के विज्ञापन होर्डिंग्स लगवाना है और चार पेज का कैटलॉग भी। प्लीज़ ज़रा देख लीजिए। कहिए सर। शाइना मेरी तरफ़ मुखातिब हुई। मैं बोलने लगा। उसकी कजरारी आँखें मेरे चेहरे पर गड़ी थी और मुझे लग रहा था कि मेरा ब्लड प्रेशर तेज़ी से ऊपर उठ रहा है। उसके होठ कांपे। मुस्कुराहट की हल्की सी रेखा उसके होठों पर ठहर गई थी। शायद यह एक व्यावसायिक मुस्कान हो, पर यह मेरा दम निकाले दे रही थी। दरअसल मैं जिस फैक्ट्री में काम करता था, वह एक सामान्य सी फैक्ट्री थी, जहाँ दस घंटे की मेहनत व तमाम तनावों के बाद इतनी तनख्वाह मिलती थी कि घर ठीक ठाक चल रहा था। उन दस घंटों में पसीने से लथपथ, शेयरिंग मशीन पर लोहे की चादर काटते हुए, प्रेस मशीन पर पैनल का शेप देते या फिर असेंबली शॉप में इलेक्ट्रिक डिवाइस की असेंबली करते, गंधाते चिरकुट से चेहरे दिखाई देते। स्त्री के नाम पर एमडी की स्टेनो ही थी, जो उम्र में मुझसे भी दो चार साल बड़ी होगी। ऊपर से चेहरा इतना अनाकर्षक कि तौबा करिए। आहुत। एडवर्टाइजमेंट के शो बिज़नेस में था। थोड़ा रोमांटिक, थोड़ा ग्लैमराइज, अप्सराओं का गढ़ था उसका ऑफ़िस। मैं जब भी अपने ठाठू वाले कारखाने से मुक्ति चाहता, आहुत के पास पहुँच जाता। आहुत सदैव इन सुंदर बालाओं से घिरा रहता। वह इस ब्रांच का चीफ था। हालाँकि हम दोनों सहपाठी थे। पच्चीस वर्षों से अपने अपने धंधों में थे, जो बिल्कुल अलग तरह के थे। फिर भी हमारी मित्रता चल रही थी। आहुत को आज एक सफल व्यक्ति कहा जा सकता था। उसके दोनों बच्चे सेटल थे और वह अपनी पत्नी के साथ एक तनाव रहित लाइफ जी रहा था।
मेरे एमडी को मालूम था कि आहुत से मेरी मित्रता है, शायद इसीलिए पहली बार मैं एक बिज़नेस लेकर उसके पास बैठा था। शाइना को मैंने किसी तरह से अपने एडवर्टाइजमेंट के लिए होर्डिंग्स की जगह समझाई और उसका मैटर दिया। एक चार पेज के कैटलॉग के डिज़ाइन का आइडिया दिया और प्रोडक्ट डिटेल्स भी। शाइना उसी झोंके के साथ अपने कैबिन में चली गई। वो मुझे अभी भी दिखाई दे रही थी, आहुत की पीठ की तरफ़। कैसी लगती है? आहुत ने फुसफुसाकर पूछा। कौन? शाइना? अद्भुत सुंदर। मैं थोड़ा चौंकते हुए बोला। आहुत के होठों पर फीकी सी मुस्कान तैर गई। बेचारी की बहुत दर्द भरी दास्तान है। एक बेटा है पाँच साल का। दो वर्ष पूर्व इसके पति की मृत्यु हो गई। लीवर डैमेज था उसका। भयंकर शराबी था। मारता भी था। इसकी सुंदरता से आक्रांत था। फिर ससुराल वालों ने भी इसे प्रताड़ित करना शुरू कर दिया था। मेरे ऑफ़िस में आई थी तो बहुत टूटी हुई थी। इस जीवन से हताश थी। इसके पास फाइन आर्ट्स का डिप्लोमा था और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का भी। मेरे कंपनी में वैकेंसी थी और इसकी नियुक्ति हो गई। आहुत के स्वर में कहीं भी व्यावसायिकता नहीं थी। मैंने आहुत को कभी इतना भावुक नहीं देखा था। हाँ अमन, तूने ठीक पकड़ा। सचमुच मैं इस औरत को लेकर काफ़ी गंभीर हूँ। मैं आहुत वर्मा, जो पिछले पच्चीस वर्ष से एक ऐसे व्यवसाय से जुड़ा हूँ, जहाँ एक से बढ़कर एक चेहरे आते जाते रहते हैं, और मुझे इन चेहरों को देखकर किसी भी प्रकार की आसक्ति नहीं हुई। पर शाइना हाँ उसका चेहरा मेरी आँखों में धंसता चला गया यार। यकीन करो, उसके संपूर्ण व्यक्तित्व में नक्शिक तक कूट कूट कर औरत पना भरा है। आहुत भावना के आवेग में बोलता जा रहा था, और मैं मैं आश्चर्य के साथ आहुत को देखता रहा। आहुत जो मेरी तरह जीवन का आधा शतक पार कर चुका था, टीनेजर्स जैसे व्यवहार कर रहा था। आहुत को मैंने बहुत ध्यान से देखा, वह अभी भी सुंदर था। पचास पार करने के बाद भी झुर्रियों का कहीं नामो निशान नहीं था। उसका गोरा चेहरा अभी भी तेज से दपदपा रहा था। सब कुछ ठीक था, किंतु अपनी उम्र के अंतिम पड़ाव तक पहुँचते पहुँचते आहुत को यह क्या हो गया है? फिर परिवार का भय, बेटी, बहू, बेटे, पत्नी, दामाद, हम सबसे डरते हैं। चाहे मेरे जैसा निम्न मध्यम वर्गीय हो या फिर आहुत जैसे उच्च मध्यम वर्गीय तक के स्टेटस में पहुँचने वाले लोग। सबको समाज का भय है और यही भय हमारा कवच भी है। पर यह आहुत को क्या हो गया है? यह तो एक सुलझा हुआ आदमी है। कुछ बोलो यार। आहुत मुझे चुप देखकर बोला, क्या शाइना को तेरी चाहत मालूम है और वह भी तुझसे? मैं बहुत गंभीर था। हाँ जानती है, सप्ताह में हम दो चार बार मिलते हैं, बाहर कहीं रेस्टोरेंट, उसके घर या सिनेमा, मुझे चाहती है तभी तो। आहुत अपने को सामान्य बनाने का भरसक कोशिश कर रहा था।
और भाभी को मालूम है? मैंने हिचकिचाते हुए पूछा। लगा जैसे बम विस्फोट हो गया था, होठ लर्जे, लेकिन चाहकर भी कुछ बोल न पाया वह, सिवाय सिर को ना के अंदाज में हिलाने के। मामला सचमुच गंभीर था। शायना, जो अभी तीस की भी नहीं होगी, जो दुर्घटनावश अपना पति खो चुकी थी और ससुराल के दुत्कारे जाने के बाद उसे एक सहारे की ज़रूरत थी, जिससे वो अपना कैरियर और बच्चे का भविष्य संवार सके। उसने अपनी सुंदरता को हथियार बनाया और अपनी उम्र से दुगने आदमी को निशाना आहो शहीद भी हो गया सुंदरता के आगे। मान, सम्मान, स्वाभिमान सब कुछ भूल गया था वह। शायना सिर्फ़ देह थी और आहुत की एक पत्नी थी, जो एक देह के आगे भी अहमियत रखती थी। उसने उसके अंशों को नौ महीने कोख में पाला था। दो बच्चे जने थे उसने आहुत के लिए। उसकी हर सांस पर सिर्फ़ आहुत का नाम लिखा था। जब उसे पता चलेगा कि वही आहुत अब बेगाना हो चुका है तो क्या बीतेगी उस पर? मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। आहुत कोई बच्चा नहीं था जिसे मैं समझाता। आहुत एक खतरनाक गेम खेल रहा था जिससे किसी भी क्षण उसका जीवन नष्ट हो सकता था। उसके गृहस्थ जीवन के चिथड़े उड़ सकते थे। नष्ट हो सकती थी संपूर्ण जीवन की संचित मान प्रतिष्ठा। आहुत के पास मैं और नहीं बैठ पाया। मैं लौट आया उसके ऑफ़िस से। तमाम अंदेशों को अपने मस्तिष्क से उखाड़ते और नष्ट करते हुए, पर क्या फ़ायदा? जिन आशंकाओं को आहुत के पास छोड़ आया था, वह सच निकल गई। हुआ वही जिस बात का डर था। उस दिन आहुत का घबराया स्वर फ़ोन पर सुना। प्लीज़ अमन, जल्दी पहुंचो। निशा नर्सिंग होम, तुम्हारी भाभी जल गई है। मैं अंदर तक हिल गया। मैं नर्सिंग होम पहुँचा, भाभी पचास प्रतिशत जली थी। हाथ, सीना और थोड़ी सी पीठ। दहशत में बेहोश थी वह। आहुत बच्चों की तरह रो रहा था। उसे शायना की कहानी पता चल गई थी। उसने फिर भी मुझसे कभी स्पष्टीकरण नहीं मांगा। क्या मांगती भला जो आदमी इतने वर्षों तक उसके साथ रहा? ज़िंदगी की हर धूप छांव में अटूट आस्था के साथ वो जिसके कदम से कदम मिलाती रही, वही व्यक्ति आज जीवन के अंतिम पड़ाव तक आते आते वो अंदर ही अंदर घुटती रही और जब घुटन की अंतर्वेदना असहनीय हो गई तो उसने स्वयं को खत्म कर लेना चाहा। अमन, वह एक बार सिर्फ़ एक बार मुझसे स्पष्टीकरण मांग लेती तो शायद ऐसा कुछ न होता। आहुत दुख व उत्तेजना के सम्मिश्रण के साथ लगातार बोले जा रहा था। हाँ यह सच था कि शायना जैसी औरतें बहुत लंबे समय तक एक बूढ़े के कंधों के सहारे नहीं जी सकती हैं। शायना ने प्रयास किया और अपना ट्रांसफ़र लखनऊ ब्रांच में करा लिया। लखनऊ जाने के पहले उसने अपने खास लोगों से कहा भी, चलो बूढ़े से तो मुक्ति मिली। उसके व्यवहार से घिन आती थी। पिता की उम्र का था और चौबीसों घंटे देह की गंध के लिए व्याकुल रहता था। शायना की भी कोई गलती नहीं थी, अमन। मैं ही उम्र के इस पड़ाव में देह के चक्कर में जा फंसा। पश्चाताप के आँसू लिए। आहुत की सूनी आँखें आईसीयू के दरवाजे पर गड़ी हुई थीं। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे गोविंद उपाध्याय द्वारा लिखी हुई कहानी, देह और आत्मा। कहानी सुनने के लिए धन्यवाद।